Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर सिक्स है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था हानुई हानियुल से फिर से झगड़ा कर लेती है, मगर बाद में उसे पता चलता है जिस डायरेक्टर से वो मिलने के लिए आई थी वो कोई और नहीं ली हानियुल है। हानुई कहती है, मिस जियून, जिस डायरेक्टर ली की बात कर रही थी क्या वो तुम हो? हानियुल कहता है, मुझे नहीं लगता कि अब कुछ बात करने की ज़रूरत है। वो जाने लगता है, तब हानुई कहती है, मिस्टर ली रुको ज़रा, मेरी बात तो सुनो। हानियुल कहता है, साइड हटो, मेरे लिए रास्ता छोड़ो। हानुई कहती है, क्या आज हम बिजनेस के लिए नहीं मिलने वाले थे? हानियुल कहता है, तो हानुई कहती है, तो आप ऐसे ही बिना बात किए कैसे जा सकते हैं? हानियुल कहता है, क्योंकि अब मुझे ज़रूरत नहीं है तुमसे बात करने की। हानुई कहती है, मिस जीवन तो कह रही थी कि आप बहुत ही ज़्यादा ईमानदार हैं, तो फिर अब क्या हो गया? मैं जानती हूँ कि आप मुझसे नफरत करते हैं, लेकिन पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को अलग रखना चाहिए, तो प्लीज़ समझिए। हानियुल कहता है कि कॉकरोच से ज़्यादा नफरत मुझे किसी और चीज़ से आज तक थी नहीं, लेकिन सच कहूँ तो अब मुझे तुमसे कॉकरोच से भी ज़्यादा नफरत है। तुमसे मिलने से पहले मुझे तुम्हारी इस कंपनी से थोड़ी उम्मीदें थी, लेकिन जब से मुझे पता चला इस नई कंपनी की सीईओ तुम हो, तो अब मुझे इससे कोई उम्मीदें नहीं है। क्या तुम्हें फैशन के बारे में कुछ भी पता है? हानुई कहती है, ये सच है कि मुझे ज़्यादा नहीं पता। हानिल कहता है, देखा, जवाब तुमने खुद ही दे दिया, तुम किसी भी लायक हो नहीं और तुम्हारी कंपनी को मैं अप्रूव नहीं करने वाला हूँ। मुझे उस कंपनी के साथ काम करना ही नहीं है जिसकी तुम जैसी बेकार सीईओ है, समझ गई ना? वो ये कह करके चला जाता है। और फिर जब उसकी जूनियर पूछती है कि बॉस मीटिंग कैसी रही, तो वो कहता है, सबसे वाहियात। वो भी हैरान होकर पूछती है कि आज तक आपने कभी किसी को वाहियात नहीं कहा। तो वहीं हानोई भी बड़बड़ाते हुए जा रही थी, तभी रास्ते में उसे सीईओ यून मिलती हैं। दोनों एक दूसरे को अनदेखा करके बराबर से ही निकल जाती हैं। खैर अब हानोई जब वापस से अपने ऑफिस पहुंचती है तो देखती है मिस्टर किम ने तो उनके नए बिजनेस ओपनिंग की तैयारियां करके रखी हुई थी। हानोई बता ही नहीं पाती है कि काम बना ही नहीं। इवन डोक्यूंग ने तो उसका बिजनेस कार्ड भी बनवा दिया था। हानोई कहती है, ये मेरी ज़िंदगी का पहला बिजनेस कार्ड है। खैर आगे हानोई वो जियून को फ़ोन मिलाती है उससे बात करने के लिए, मगर जियून वो अपनी आंटी के साथ बिजी थी, इसीलिए हानोई से फ़िलहाल बात नहीं कर पाती है। और फिर वो हानिल की बात याद करती है, मैं तुमसे कॉकरोच से भी ज़्यादा नफरत करता हूँ। फिर तभी डोक्यूंग वहाँ पे आ जाता है और हानोई से पूछता है, आखिर क्या हुआ? हानोई कहती है हानोई कहती है कि आपके पास कोई रास्ता है? एक इंसान कॉकरोचेस को नापसंद करता है, मैं चाहती हूँ कि वो कॉकरोचेस को पसंद करने लगे। डोक्यूंग कहता है, इम्पॉसिबल है, कॉकरोचेस को कौन पसंद करता है? हानोई उदास हो जाती है। डोक्यूंग पूछता है, क्या तुम सच में किसी को कॉकरोचेस पसंद करवाना चाहती हो? हानोई कहती है, वो इंसान कॉकरोचेस से सबसे ज़्यादा नफरत करता है, मगर उसने कहा कि वो उनसे भी ज़्यादा नफरत मुझसे करता है। डोक्यूंग कहता है, वैसे इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाना ये भी अलग ही चैलेंज है। कांग हानोई, तुम कर सकती हो, अपने प्यार के लिए तो तुम्हें इतना करना ही पड़ेगा। हानोई कहती है, अरे नहीं नहीं, प्यार व्यार का कोई चक्कर नहीं है।
तब डोक्यूंग कहता है, मैं किसी को नहीं बताऊंगा, ऑल द बेस्ट। वो ये कह करके चला जाता है। खैर वहीं आगे दिखाया जाता है डोक्यूंग के डैड ने भी एक्सेप्ट कर लिया था कि वो जो करना चाहता है वो कर सकता है। डोक्यूंग खुश हो गया था। तो वहीं हानुई भी जब अपने बिजनेस के बारे में अपनी फैमिली से बात कर रही थी तो उसे हिम्मत मिलती है और उसके बाद वो कहती है, मैं बिना कोशिश किए हार नहीं मान सकती हूँ, मैं कोशिश करूंगी और उस पत्थर दिल इंसान का डिसीजन बदल के रहूंगी। तो बस फिर अगले दिन हानुई पार्किंग लॉट में छुप करके हानियुल के आने का इंतजार कर रही थी। अब जैसे ही हानियुल वहां पे आता है, हानुई उसे देख करके हाई करने लगती है, मगर हानियुल ने तो अपनी कार की स्पीड बढ़ा ली थी ताकि वो हानुई को अवॉइड कर सके। वो फटाफट से अपनी कार पार्क करता है और हानुई उसके पीछे भाग रही थी, मगर ये तो उससे भी तेज दौड़ लगा देता है और वहां से ही चला जाता है बिना हानुई से मिले। खैर हानियुल अंदर आता है तो जीवन पूछती है, सीनियर कल की मीटिंग कैसी रही? हानियुल कहता है, उसके बारे में बात ही नहीं करनी है, हम उस कंपनी के साथ काम नहीं करने वाले हैं। खैर तभी जीवन को हानुई का फोन आता है और वो उसे मिलने के लिए बुलाती है। अब हानुई ने जीवन को सब कुछ बता दिया था कि कैसे दोनों के बीच में गलतफहमी है, जिसकी वजह से हानियुल उसे मौका ही नहीं देना चाहता। हानुई कहती है, उनका दिल तो बर्फीले पहाड़ से भी ठंडा है, भला मैं उनसे बात भी कैसे करूं? जीवन कहती है, ये बात तो सच है। हानुई कहती है, प्लीज़ मिस जीवन, क्या आप मेरी एक और बार मदद करेंगी? आप मिस्टर ली से कहिए कि मैं उनकी इंसल्ट नहीं करना चाहती थी और आगे से कोई गलती भी नहीं करूंगी। मैं उनसे माफ़ी मांग रही हूँ, तो क्या वो मुझे एक और चांस नहीं दे सकते हैं? अब जीवन हानियुल के लिए कॉफ़ी लेकर के जाती है। हानियुल कहता है, शुक्रिया। तब जीवन कहती है, ये मेरी तरफ से नहीं है, ये कांग हानुई की तरफ से है। मुझे हानुई ने सब कुछ बताया है कि कैसे आप लोगों के बीच में गलतफहमी हो गई थी। उसने माफ़ी मांगी है और कहा है कि आगे से ऐसी कोई भी गलती नहीं होगी। हानियुल कहता है, क्या तुम उसकी पार्ट टाइम वकील हो? जीवन कहती है, ऐसी बात नहीं है, मुझे सच में उनके डिज़ाइंस पसंद आए, तो क्या आप एक और बार उनके बारे में सोच सकते हैं? हानियुल कहता है, जब मैंने एक बार मना कर दिया तो बार बार मुझसे मत पूछो, और हाँ जाते हुए इस कॉफ़ी को भी ले जाओ, ये एक रिश्वत है जो मुझे नहीं चाहिए, मैं खुद इसे फेंकूं, इससे बढ़िया तुम ही वापस ले जाओ। इधर हानुई कान लगा करके सुन रही थी कि क्या चल रहा है। तभी हानियुल गेट खोल देता है। हानी कहती है, मिस्टर ली आप कैसे हैं? मैं तो आपसे ही मिलने के लिए आ रही थी, देखिए तो सही मैं कैसी लग रही हूँ। जब ये टी शर्ट आपकी मॉडल पहनेगी तो देखिएगा सेल्स कितनी जल्दी बढ़ती है। हानियुल इसे इग्नोर करके जाने लगता है और हानुई भी पीछे पीछे ही जाने लगती है। बोलते बोलते हानुई को ये रियलाइज ही नहीं हुआ था कि वो मेंस वॉशरूम तक आ गई थी। हानियुल उसे कहता है, क्या तुम यहीं रुकने वाली हो? अब जब हानुई को रियलाइज होता है तो वो बोलती है, चलो अच्छा है, यहाँ कोई लड़का नहीं है। हानियुल अपनी तरफ दिखा के कहता है, तुम मैं कौन हूँ? हानुई कहती है, I am sorry, मैं जा रही हूँ। उसके बाद वो बाहर जाती है और तुरंत अंदर आ जाती है। हानियुल चिल्ला के कहता है, अरे जाओ यहाँ से। हानुई खुद से ही कह रही थी कि मेरी किस्मत इतनी खराब क्यों है। खैर हानियुल बाहर आता है तो हानुई से कहती है, मिस्टर ली ये लीजिए टॉवल, अपने हाथ पोंछ लीजिए। हानियुल कहता है, जाओ यहाँ से, मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब हानुई फिर से सफाई देने लगती है, मुझे सच में नहीं पता चला था, मैं मेंस वॉशरूम में चली गई, मैं वहाँ सच में नहीं जाना चाहती थी, तो इस बार भी मुझे माफ़ कर दीजिए। हानियुल इसे घूर के देखने लगता है। हानुई कहती है, मेरी गलती नहीं थी।
तब हानिल कहता है, क्या तुम मेरे ऊपर एक एहसान कर सकती हो? हानुई कहती है, आप कहिए तो सही। हानिल कहता है, मुझे अपनी ये शक्ल दोबारा मत दिखाना, तुमसे सच में भीख मांगता हूँ। वो ये कह करके चला जाता है और हानुई परेशान होकर के ऑफिस वापस लौटती है। तब डोक्योंग उससे बोलता है, क्या हुआ, उस कॉकरोच मैन ने तुम्हें डम कर दिया क्या? मगर तब हानुई ने उसे पूरी बात बता दी थी। डोक्योंग कहता है, तो ये वही इंसान है जिसने तुम्हें के वन शॉपिंग से निकलवाया था, ये तो सच में बहुत बुरा हुआ। हानुई कहती है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। डोक्योंग कहता है, क्या तुमने मिस्टर किम को बताया? हानुई कहती है, वो इतने एक्साइटेड है कि मैं उन्हें कुछ बता ही नहीं पा रही हूँ। डोक्योंग पूछता है, तो आप क्या करोगी? हानुई कहती है, मुझे कुछ भी करके उस मिस्टर ली को मनाना ही पड़ेगा। तब डोक्योंग कहता है, ऑल द बेस्ट. हानुई कहती है, अब मजाक मत बनाइए। तब डोक्योंग उसे कुछ किताबें ला के देता है कि इसकी मदद से शायद तुम उस पत्थर दिल इंसान का दिल बदल सको। हानुई कहती है, आपको भी इन किताबों की ज़रूरत है, अंकल को मनाना जो है। तब डोक्योंग कहता है, डैड ने ऑलरेडी मुझे परमिशन दे दी है। हानुई कहती है, पहले क्यों नहीं बताया, ये तो खुशी की बात है। खैर अब हानुई और डोक्योंग घर जाते हैं और घर जा करके ये सभी लोग आपस में ही सेलिब्रेट कर रहे थे। तो वहीं जीउन की उसकी मॉम से लड़ाई हो जाती है। अब उसे समझ नहीं आता वो किसे फ़ोन करे, तो वो डोक्योंग को फ़ोन करती है, मगर वो उसे कुछ बता ही नहीं पाती जब वो उसकी तरफ से नाचने गाने की आवाज़ें सुनती है तो। खैर अगले दिन ऑफिस में डोक्योंग ने मिस्टर किम को बता दिया था कि वो डायरेक्टर मान ही नहीं रहा है। मिस्टर किम कहते हैं, हानुई को ये मुझे बताना चाहिए था। तब डोक्योंग कहता है, क्योंकि उसने अभी भी हार नहीं मानी है, वो कोशिश कर रही है। तो वहीं हानुई वो फिर से हानुल के ऑफिस के बाहर पहुंच गई थी। वो उसे मुस्कुरा के गुड मॉर्निंग बोलती है, लेकिन ये तो उसके मुंह पे ही गेट बंद कर देता है। मगर तभी वहाँ दूसरी एम्प्लॉय मून आती है और वो हानुई से कहती है, आप यहाँ पे क्यों खड़ी हुई हैं? हानुई कहती है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम था। अब थोड़ी ही देर में हानुई इन लोगों के लिए कॉफ़ी लेकर के अंदर आती है। अब हानुल जब हानुई को अंदर देखता है तो वो पूछता है कि तुम यहाँ पे कर क्या रही हो? वो मून से पूछता है कि ये यहाँ पे कर क्या रही है, तो वो बताती है कि इसे मेरी थोड़ी सी मदद चाहिए थी, उसके बदले ही ये मेरे लिए कॉफ़ी लेकर के आई है। हानुई कहती है, मैं तो सबके लिए कॉफ़ी लेकर के आई हूँ। वो जीवन के लिए कॉफ़ी रखती है और उसके बाद हानिल से कहती है, मिस्टर ली ये आपके लिए है। हानिल कहता है, मुझे ये नहीं चाहिए और तुम यहाँ पे कर क्या रही हो? हानुई कहती है कि आपने सुना नहीं, मैं प्रॉपर अपॉइंटमेंट लेकर के आई हूँ। देखिए ये जो टॉप मैंने पहना है ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, मैं आपको इसका डेमो भी दे सकती हूँ। इसे कितना ही खींच लीजिए ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा, देखिए बिल्कुल नहीं फटा ना। और उसके बाद तो हानुई कुछ ज़्यादा ही तेज़ से खींच देती है कि टॉप साइड से फटी जाता है और उसके बाद कहती है, अब ये लास्टिक थोड़ी ना है, ज़्यादा खींचेंगे तो फटी जाएगा। हानिल तो इसकी बातों पे ध्यान ही नहीं दे रहा था। हानुई कहती है, देखिए मिस्टर ली, मैं आपके लिए प्रपोजल लेकर के आई हूँ। हानिल कहता है, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। हानुई बार बार बोलने लगती है, मिस्टर ली, मिस्टर ली, हानिल मेरी बात तो सुनिए। हानिल कहता है, बार बार मेरा नाम क्यों चिल्ला रही हो? हानुई कहती है, देखिए ये सारी डिटेल्स हैं मेरी कंपनी और प्रोडक्ट के बारे में। हानिल कहते हैं, तुम्हें एक बारी में समझ नहीं आता। हानुई कहती है, मैं जानती हूँ कि आप मुझे कॉकरोच से भी ज़्यादा नापसंद करते हैं, मगर प्लीज़ मेरे लिए नहीं, बिजनेस के बारे में सोचिए। वो अपना प्रोजेक्ट रख के वहाँ से ही चली जाती है और बाद में मून पूछती है, क्या सच में आप इसे कॉकरोच से ज़्यादा नफरत करते हैं? हानिल कहता है, मुझे इस बारे में बात नहीं करनी है।
तो वहीं जीउन ने हानुई को मिलने के लिए बुलाया था। वो उससे कहती है, मुझे पता है तुम्हारे प्रोडक्ट अच्छे हैं, लेकिन मैंने सीनियर से काफ़ी बार बात करने की कोशिश की। शायद तुम्हारा पहला इंप्रेशन कुछ ज़्यादा ही बुरा था जो वो मानने को तैयार ही नहीं है। अभी तो मैं कोई मदद नहीं कर सकती, लेकिन चिंता मत करो, अगली बार मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूंगी। मैं खुद तुम्हारे प्रोडक्ट को लॉन्च करूंगी, मगर फिलहाल के लिए मुझे माफ़ कर दो। हानुई कहती है, आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि शुक्रिया आपने इतनी कोशिश की। खैर हानुई जाने से पहले जीउन को एक बहुत ही अच्छा आइडिया दे देती है कि वो इस टॉप को स्कर्ट के साथ पहन सकती है। जीउन कहती है, मैं कब से सोच रही थी कि इसकी स्टाइलिंग कैसे करूं, लेकिन तुमने मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। हानुई वहां से जाने लगती है, तब जीउन कहती है, रुक जाओ वहीं पे। अब जीउन यहाँ से हानुल के पास जाती है और उससे कहती है, देखिए अगर आपका काम हो गया है तो आज आपको अपना वादा निभाना पड़ेगा और मेरे साथ डिनर पे ही चलना ही होगा। अब हानुल उसे मना नहीं कर पाता और जीउन के साथ डिनर पे ही चला जाता है। मगर जीउन ने प्लान बनाया हुआ था। उसने हानुई को पहले से ही उस रेस्टोरेंट में ही बुलाया हुआ था और वो उसे जाकर के ऐसे मिलती है कि दोनों इत्तेफाक से मिले हैं। मगर हानुई की एक्टिंग कुछ ज़्यादा ही बुरी थी। जीउन कहती है, एक्टिंग रहने ही देते हैं। हानुल से पूछती है कि आपको सब समझ में आ गया? हानुल हाँ बोलता है। वो जाने लगता है, तब जीउन कहती है, आपने वादा किया था। हानुल कहता है, मगर सिर्फ तुम्हारे साथ डिनर करने का, तुम चाहो तो कहीं और जाकर के खा सकते हैं। हानुई कहती है, मैंने खाना ऑलरेडी ऑर्डर कर दिया है, ये सब कुछ वेस्ट हो जाएगा। जीउन वहीं बैठ जाती है और हानियल से कहती है, आपका फेवरेट चिकन तो यहीं मिलता है, तो बैठ जाइए। अब तीनों साथ में बैठ तो गए थे, मगर बहुत ही ज़्यादा सन्नाटा था। तब जीउन कहती है, आप दोनों अपनी गलतफहमी को दूर कर लीजिए। तब हानियल कहता है, कोई गलतफहमी है ही नहीं। हानुई मन में सोचती है, अब मुझे थोड़ी सी चापलूसी करनी ही पड़ेगी। और उसके बाद वो हानियल से कहती है, मिस्टर ली, मैंने अभी अभी नोटिस किया कि आपकी हाइट बहुत ही ज़्यादा है और आप दिखते भी अच्छे हैं। हानियल को सब समझ में आ रहा था कि मक्खन लगाने की कोशिश कर रही है। वो उसे कहता है, ये मुझे पता है, कई बार लोगों से सुना है, अब तुम मुझे मक्खन लगाने की कोशिश मत करो। तब जीउन कहती है, हमारी कंपनी में सभी बोलते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा हैंडसम है। हानुई कहती है, अच्छा ऐसी बात है, और मन में कहती है, लगता है सबकी आंखें फूट गई हैं, ये कहाँ से हैंडसम लगता है। और रही बात इसकी लंबाई की, तो ज़्यादा होने से क्या ही फ़र्क पड़ता है, रह दे करके है तो बहुत ही ज़्यादा खड़ूस। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।